हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस के समाजिक विज्ञान के उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को आप सभी को बताने वाले हैं कि जो 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में 100 परसेंटेज फ्रेंड्स आने वाले सभी सवाल हैं। फ्रेंड्स, यदि आप समाजिक विज्ञान में 100 नंबर में से पंचानवे नंबर यदि लाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में आप सभी को संपूर्ण समाजिक विज्ञान का महत्वपूर्ण प्रश्न हल करवाएंगे, जिसमें आप सभी को बहुविकल्पी के साथ-साथ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी आज बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला नंबर का सवाल है। ये आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में फ्रेंड्स कई बार रिपीट हो चुका है और आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल है, ठीक है। देखिए, सवाल है कि जालियांवाला बाग की घटना कब हुई? ऑप्शन है आठ अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, दस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस या पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। तो फ्रेंड्स देखिए, इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा कि जालियांवाला बाग की घटना जो घटी थी वो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को घटी थी। इस प्रश्न का सही जवाब आपका सी होगा। फ्रेंड्स, जालियांवाला बाग कहाँ पे है तो आप याद रखिएगा पंजाब के अमृतसर में। कहाँ पे? पंजाब के अमृतसर, इसको याद रखिएगा, ठीक है। इस प्रश्न को भी साथ में याद रखिएगा कि जालियांवाला बाग जो है, है कहाँ पे? तो पंजाब के अमृतसर में है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि राष्ट्रवाद का प्रारंभ किस देश से हुआ? ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे इम्पोर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे ऑप्शन है कि फ्रांस, भारत, जर्मनी या इटली। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे राष्ट्रवाद का जो प्रारंभ हुआ था किस देश से हुआ था? तो वो हुआ था आपका फ्रांस देश से। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट है कि राष्ट्रवाद का जो प्रारंभ हुआ था आपके फ्रांस देश से हुआ था, ठीक है। अगला नंबर का सवाल है फ्रेंड्स आपका तीसरा नंबर का कि रोलेट एक्ट कब पारित हुआ था? ऑप्शन आपका है कि उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी में हुआ था या उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में या उन्नीस सौ बीस ईस्वी में या उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब होगा कि रोलेट एक्ट जो हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस में पारित हुआ था। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो तीसरे का सही जवाब आपका बी वाला है, ठीक है। अब फ्रेंड्स आपके सामने चौथा नंबर का सवाल है कि यंग इटली सोसाइटी का संस्थापक कौन था? ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए कि यंग इटली सोसाइटी का संस्थापक कौन था। ऑप्शन इसमें दिया गया है गैरीबाल्डी, बिस्मार्क, काबूर या मैजिनी। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे लिखा है कि यंग इटली सोसाइटी का संस्थापक। तो आप याद रखिएगा कि यंग इटली सोसाइटी के जो संस्थापक थे मैजिनी थे। तो इसका सही जवाब बी वाला, डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। पांचवा नंबर का सवाल क्या है आपका कि भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था, ठीक है। आपको देखिए महीने के साथ में उसका सन याद रखना है कि जून 1942 ईस्वी में, जुलाई 1942 ईस्वी में, अगस्त 1942 ईस्वी या सितंबर 1942 ईस्वी। तो फ्रेंड देखिए भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त 1942 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो पांचवा का ऑप्शन कौन सा सही है? सी वाला ऑप्शन, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका छठवां नंबर का सवाल क्या है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है Washington, Geneva, New York, Austria. Friends आपके बोर्ड के एग्जाम में यह प्रश्न भी कई बार रिपीट हो चुका है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब होगा न्यूयॉर्क। कहाँ पे स्थित है फ्रेंड्स? तो आप याद रखिएगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। समझ में आ गया फ्रेंड्स? आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, ठीक है। सातवां क्या है आपका कि अफ्रीका में रिंड पेस्ट क्या था? ये 2023 के बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आ चुका है कि अफ्रीका में रिंड पेस्ट क्या था। ऑप्शन है एक जानवर था, एक घटना है, या एक खेल है, या एक बीमारी है। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि ये एक बीमारी था। तो रिंड पेस्ट क्या था फ्रेंड्स? तो एक बीमारी था, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए आठवां नंबर का सवाल क्या है आपका कि औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन है इंग्लैंड से प्रारंभ हुआ था, या जर्मनी से, या फ्रांस से, या इटली से। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि जो औद्योगिक क्रांति जो प्रारंभ हुआ था कहाँ से हुआ था? तो इंग्लैंड से हुआ था। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। नौवां है कि भारत में सबसे पहले किस भाषा में पुस्तकें छपी थी? इस प्रश्न को आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये भी बोर्ड के एग्जाम में आ चुका है कि भारत में सबसे पहले किस भाषा में पुस्तकें छपी थी। तो ऑप्शन है मलयालम, तेलुगु, तमिल या कोंकणी। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा डी वाला, कोंकणी में। तो भारत में जो सबसे पहले जो पुस्तक छपी थी किस भाषा में छपी थी? तो कोंकणी में छपी थी, ठीक है, इसको याद रखिएगा। आपका दसवां नंबर का फ्रेंड्स सवाल है कि किस प्रांत में सीढ़ीदार खेती की जाती है? देखिए फ्रेंड्स सीढ़ीदार खेती को ही क्या कहते हैं? सोपानी कहते हैं, ठीक है। और ये आपके बोर्ड के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया है पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा या उत्तराखंड। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि किस प्रांत में सीढ़ीदार खेती प्रारंभ हुई थी या खेती की जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे याद रखिएगा उत्तराखंड में। कहाँ पे की जाती है? तो उत्तराखंड में, ठीक है। तो सीढ़ीदार खेती कहाँ पे की जाती है फ्रेंड्स? उत्तराखंड में। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के ग्यारहवें नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए ग्यारहवां नंबर का सवाल क्या है आपका कि पर्वतों पर मृदा अपरदन का साधन है। ऑप्शन है पवन, जल, हिमनद, पशुचारण। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अपरदन का मतलब होता है कि मिट्टी का कटाव, ठीक है, यानी मिट्टी क्या होता है, बह के नीचे आता है। देखिए पहाड़ों पे जो मिट्टी होता है किसके कारण वो मिट्टी बह के नीचे आता है? तो फ्रेंड्स देखिए वहाँ पे हवा के कारण या पवन के कारण या हिमनद के कारण या पशुचारण के कारण या जल के कारण। तो फ्रेंड्स देखिए ये आपका मृदा का अपरदन जो होता है किसके कारण होता है? तो जल के कारण होता है। तो इस, इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बारह नंबर का सवाल है कि चिपको आंदोलन संबंधित है। ऑप्शन है कि मृदा संरक्षण से है, वन संरक्षण या जल संरक्षण या वायु संरक्षण। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जो चिपको आंदोलन था आपके एक वन संरक्षण से संबंधित था, ठीक है। तो इस बारहवां नंबर का सवाल का सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये आपके बोर्ड के एग्जाम में भी ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है कि चिपको आंदोलन संबंधित किससे है? तो वन संरक्षण से संबंधित है, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स तेरहवां नंबर का सवाल आपका क्या है कि सलाल बांध किस नदी पर बना है? ऑप्शन है कि महानदी पर बनाया गया है, चिनाव नदी पर या सतलज नदी पर या कृष्णा नदी पर। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे लिखा है सलाल बांध, तो सलाल बांध जो बना है आपका चिनाव नदी पर बना है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स चौदह नंबर का आपका सवाल क्या है कि जलमंडल का कितना प्रतिशत भाग समुद्र के जल के रूप में उपलब्ध है। तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में जल कहाँ पे पाया जाता है? समुद्र में पाया जाता है, ठीक है। तो समुद्र में जो पाया जाता है कितना पाया जाता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आप, देखिए इस, इसके ऑप्शन के क्या है कि पंचानवे प्रतिशत दिया है, छियानवे प्रतिशत दिया है, संतानवे दशमलव पाँच प्रतिशत या अंठानवे प्रतिशत। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत आसपास है, तो आप याद रखिएगा सबसे अधिक मात्रा में पृथ्वी पर जो समुद्र में जल पाया जाता है वो होता है संतानवे दशमलव पाँच प्रतिशत। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपके सामने पंद्रह नंबर का सवाल है कि कौन एक रेशेदार फसल है। ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स, जूट, कॉफ़ी, जौ, रबड़। देखिए फिर रेशेदार फसल का मतलब होता है जिसमें रेशा होता है। देखिए फ्रेंड्स जब कॉफ़ी को देखेंगे तो इसमें रेशा तो होता नहीं है, रबड़ में भी रेशा नहीं होता है, जौ में भी रेशा नहीं होता है। आपका जो जूट होता है फ्रेंड्स ये रेशेदार होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि कौन एक रेशेदार फसल है, तो जूट एक रेशेदार फसल है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, सोलहवां नंबर का आपका सवाल है, कपास की खेती के लिए सबसे उचित भूमि कौन सी है? ऑप्शन है काली मिट्टी, लाल मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या लैटराइट मिट्टी। तो फ्रेंड्स, कपास की खेती के लिए सबसे उचित जो मिट्टी माना जाता है तो काली मिट्टी माना जाता है। कौन सी मिट्टी फ्रेंड्स? काली। तो इसको याद रखिएगा कि कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त होती है, तो काली होती है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उचित होती है, तो काली मिट्टी। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, सोलहवें नंबर के सवाल तो हो गया, सत्रहवां नंबर के सवाल को देखते हैं। सत्रहवां नंबर का सवाल फ्रेंड्स क्या है कि किस खनिज को काला सोना कहा जाता है? देखिए यहाँ पे काला सोना किसे कहा जाता है? ऑप्शन देखिए, हीरा, जस्ता, कोयला या प्लेटिनम। देखिए काला का मतलब होता है किसका रंग, इसमें देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन में किसका रंग काला है, तो कोयले का होता है, तो इसलिए इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि कोयला को क्या कहते हैं, काला सोना कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अठारहवां नंबर का सवाल आपके सामने है कि कौन सा नवीकरणीय योग्य संसाधन नहीं है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बता रहा है नवीकरणीय योग्य संसाधन नहीं है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पवन ऊर्जा, जल, जीवाश्म ईंधन या वन। तो फ्रेंड्स देखिए इसका जो सही जवाब आपका होगा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जीवाश्म ईंधन जो है एक नवीकरणीय योग्य संसाधन नहीं है, जबकि इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स पवन ऊर्जा नवीकरणीय संसाधन के अंतर्गत आता है, जल के द्वारा जो ऊर्जा मिलता है, वन के द्वारा जो ऊर्जा मिलता है, ये नवीकरणीय योग्य संसाधन के अंतर्गत आते हैं। आपके सामने 19 नंबर का फ्रेंड्स सवाल है कि कौन सा ऊर्जा परंपरागत स्रोत है। देखिए फिर परंपरागत स्रोत का मतलब होता है कि जो प्राचीन समय से ही ऊर्जा के रूप में उपयोग करते चले आए हैं उसे ही परंपरागत कह रहे हैं। ठीक है, जिसकी मात्रा वातावरण में या वायुमंडल में निश्चित होती है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखेंगे तो सौर ऊर्जा क्या है, अनिश्चित होता है, इसका भंडार बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, पवन ऊर्जा देखिए फ्रेंड्स ये भी आपका बहुत ज़्यादा मात्रा में उपयुक्त होता है। ज्वारीय ऊर्जा, ये समुद्र से जो ऊर्जा प्राप्त होती है ज्वारीय ऊर्जा आता है। लेकिन फिर जब कोयला को पढ़ेंगे तो इसकी मात्रा जो होती है पृथ्वी पर निश्चित होती है। ठीक है, तो परंपरागत जो स्रोत के अंतर्गत जो आता है कोयला ऊर्जा आता है, जैसे कोयला हो गया, पेट्रोल हो गया, ये सब परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका बीसवां नंबर का सवाल है कि उद्योग में किस प्रकार का प्रदूषण होता है। ऑप्शन है वायु प्रदूषण, भूमि प्रदूषण, जल प्रदूषण या उपयुक्त सभी। तो फ्रेंड देखिए उद्योग से आपका देखेंगे तो आपका उसमें से चिमनी से जो धुआं निकलता है उसके कारण आपका वायु प्रदूषण भी होता है।
आपका भूमि प्रदूषण भी होता है और जल का भी प्रदूषण होता है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि उद्योग में किस प्रकार का प्रदूषण होता है, तो वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, भूमि प्रदूषण, ये सभी प्रदूषण क्या होते हैं, उपर्युक्त सभी ऑप्शन इसके करेक्ट हो जाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को बताते हैं जो आपके 2024 के पेपर में ये सभी प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो इस प्रश्नों को आप जरूर तैयार करके जाइएगा। देखिए पहला प्रश्न आपका क्या है कि जर्मनी एकीकरण की प्रक्रिया के बारे में एक संक्षिप्त लेख लिखना है। यानी फ्रेंड्स आपको जर्मनी का एकीकरण के बारे में पढ़ के जरूर जाइएगा। ठीक है, इसके बारे में फ्रांस का एकीकरण हुआ, इटली का एकीकरण हुआ, ठीक है, फ्रांस और इटली का एकीकरण, ये सब पढ़ के प्रश्न जाइएगा फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्जाम में एक सवाल छः नंबर का जरूर देखने के लिए मिलेगा। देखिए फ्रेंड्स, आपका अगला सवाल है दूसरा नंबर का, असहयोग आंदोलन कब चलाया गया था, इन्हें तीन कारणों का उल्लेख कीजिए। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, ये बार बार आपके बोर्ड के एग्जाम में रिपीट होता है और 2024 के पेपर में भी ये रिपीट होगा। इस प्रश्न को आप जरूर पढ़ के जाइएगा फ्रेंड्स, असहयोग आंदोलन कब चलाया गया था। इसके अलावा फ्रेंड्स आप पढ़ लीजिएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसके अलावा आप पढ़ सकते हैं भारत छोड़ो आंदोलन, ये प्रमुख जो आंदोलन इसको पढ़ के जाइएगा फ्रेंड्स। ये जब भी आपके पेपर में आएगा तो कम से कम छः नंबर का आएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स तीसरा नंबर का सवाल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भारतीय अर्थव्यवस्था पर महामंदी के किन्हीं तीन प्रभावों का उल्लेख कीजिए। फ्रेंड्स आप जरूर महामंदी के बारे में आप बोर्ड के एग्जाम में पढ़ के जाइएगा, हंड्रेड परसेंटेज फ्रेंड्स गारंटी देते हैं कि महामंदी से संबंधित आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल जरूर पूछने वाला है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स चौथा नंबर का सवाल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है कि भारतीय मिट्टियों का वर्गीकरण विस्तार से कीजिए। ठीक है, देखिए भारतीय मिट्टी के बारे में जैसे जलोढ़ मिट्टी पढ़ लीजिएगा, लेटराइट मिट्टी हुआ, ये सभी मिट्टी के जो जितने भी प्रकार है, जितने भी वर्गीकरण है, उसको पढ़ के जरूर फ्रेंड्स आप बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। फ्रेंड्स इसके बाद पांचवा नंबर का है कि ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। देखिए फ्रेंड्स आपको गैर परंपरागत स्रोत और परंपरागत स्रोत के बारे में बोर्ड के एग्जाम में जरूर पढ़ के जाइएगा। फ्रेंड्स ये जितने भी पांच प्रश्न पढ़ाए हैं और बताए हैं फ्रेंड्स, ये पांचों प्रश्न में से आपको कम से कम दो से तीन क्वेश्चन आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। तो इन प्रश्नों को फ्रेंड्स आप डिटेल से अच्छे से पढ़ के जरूर बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के पास अधिक से अधिक शेयर करें।